नमस्कार, मैं Archana Tiwari आप सभी का स्वागत करती हूं the Rajdharma पर। फिलहाल हम लोग hanuman garhi ayodhya में हैं और hanuman garhi के महंत श्री राजू दास जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो कि ये जो घोटाला इस समय राम की नगरी में चल रहा है, कुछ लोग इसको प्रोपेगेंडा समझते हैं, कुछ लोग इसको सत्य समझते हैं, लेकिन राजू दास जी से समझते हैं कि ये पूरा मामला क्या है और वो क्या सोचते हैं इस पूरे मसले के बारे में। राजू दास जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। सबसे पहला सवाल मैं ये पूछूंगी, क्या राम के नाम पे भाजपा और ये जो ट्रस्ट है घोटाला कर रही है कहीं ना कहीं?
पहले तो आपके जितने दर्शक हैं उनको ढेर सारा अयोध्या की तरफ से आशीर्वाद।
हाँ।
जिस जगह पे हम खड़े हैं ये पूरी अयोध्या की सबसे ऊंची टेम्पल है।
हम्म। जी।
कहा जाता है कि राम द्वारे तुम रखवारे, होत ना गया बिन पैसारे।
हाँ।
ram janambhoomi के मुख्य द्वार पे हनुमान जी महाराज का दुर्ग है और हनुमान जी महाराज यहाँ राजा के रूप में विराजमान है। और जो भी व्यक्ति आता है अयोध्या तो पहले हनुमान जी का दर्शन पूजन करता है, उसके बाद कहीं जाता है।
हम्म।
रही बात ट्रस्ट का, रही बात भारतीय जनता पार्टी का कि भारतीय जनता पार्टी चंदा खा रही है, ट्रस्ट घोटाला कर रहा है, मैं सिरे से इस चीज़ को खारिज करता हूँ।
अच्छा।
इसके नाते खारिज करता हूँ, इसका मैं प्रमाण दूंगा।
हाँ।
सवाल वो लोग कर रहे हैं जिन्होंने एक रुपया समर्पण निधि नहीं दिया।
हाँ।
सवाल वो लोग खड़े कर रहे हैं जिनके आका ने, जिनके मुखिया ने निहत्थे राम भक्तों के ऊपर गोली चलाई।
हम्म।
वो राम भक्त जो ram janambhoomi से तीन किलोमीटर, आपके कैमरामैन दिखा सकते हैं जिस ऊंचे टेम्पल पे हम लोग हैं, यहाँ से तीन किलोमीटर है अयोध्या का सरयू पुल।
हाँ।
तीन किलोमीटर दूर जो राम भक्त जिसके हाथ में कुछ भी नहीं था, ना लाठी था ना डंडा था, था क्या एक झोला था, झोले में लइया दाना और सत्तू।
हाँ।
जो लोग मरे हैं, जिनकी बॉडी मिली है, उनके बॉडी के पास से जो, अ, सामग्री मिला, उनके पास लइया दाना सत्तू, इसके अलावा ईटा भी नहीं मिला, पत्थर भी नहीं मिला, डंडा नहीं मिला, उसके बाद भी उनके ऊपर गोली चली।
हाँ। हाँ। हाँ।
वो लोग सवाल खड़े कर रहे हैं जो राम के अस्तित्व को नकारते थे, जो कहते थे राम काल्पनिक, राम काल्पनिक, तो राम का मंदिर कैसे, राम सेतु कैसा, जिन्होंने हल्फनामा दिया कि राम काल्पनिक, वो लोग इसका विरोध करें जिन्होंने सोलह सोलह वकील खड़े किए कोर्ट में कि ये मुकदमा की सुनवाई ना हो सके, जिससे हिंदू और मुसलमान लड़ता रहे, हमारी रोजी रोटी चलता रहे और हम शुद्ध रूप से लोगों को वर्गला कर और मस्ती से राजनीति करें।
हाँ।
एक पॉइंट आप रोकना चाह रही हैं, फिर भी मैं बोलूंगा एक पॉइंट और विषय है कि जिनको जमीन तलाशना है कि किस प्रकार हमारे कार्यकर्ता डेवलप हों, किस प्रकार हमारे नाम आए और किस प्रकार सनातन धर्म संस्कृति को बदनाम करे, किस प्रकार मंदिर निर्माण में हम बाधक बन सके, बाधा उत्पन्न कर सके, ऐसी योजना, ऐसी रचना है।
हाँ।
इसके नाते तो मैं कहता हूं शुद्ध रूप से ये राजनीतिक प्रोपोगंडा और कुछ भी नहीं।
ठीक है, ये जो कुछ भी आपने कहा, आपने ठीक कहा कि कुछ पार्टी ऐसी थी, खास करके कांग्रेस पार्टी, समाजवादी पार्टी के लिए भी कहा कि निहत्थे राम भक्तों के ऊपर उन्होंने गोलियों की बरसात की, ठीक है, खून की राजनीति यहाँ पे पूरी तरीके से की, वकील खड़े किए कांग्रेस पार्टी ने, हलफनामा दिया, राम सेतु को, राम भगवान के अस्तित्व पे सवाल उठाया। लेकिन सवाल कहीं ना कहीं ये है ना राजू जी कि राम भक्तों ने जो चंदा दिया उसका कहीं ना कहीं दुरुपयोग हो रहा है और उसका कहीं ना कहीं ये, ये सवाल जो है विपक्ष उठा रही है। और समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने यह भी कहा कि तुरंत जो ट्रस्ट के मेंबर हैं उनको इस्तीफा दे देना चाहिए, चोरी कर रहे हैं वो लोग।
देखिए, अखिलेश यादव जी के मुखिया ने यह भी कहा था कि हमने वहां पर सौ राम भक्तों को मारा, अगर वहां पर दस हजार राम भक्त होते तो उनके भी सीने हम छलनी कर देते। उन्होंने ये भी कहा था, उन्होंने ये भी कहा था कि वहां पर कभी भी मंदिर नहीं बनेगा, वहां पर बाबरी मस्जिद में पुनः बनाऊंगा, ये भी उन्होंने कहा था। ये भी लोगों ने कहा था कि अयोध्या में कभी मंदिर नहीं बनने देंगे, परिंदा पर भी नहीं मार पाएगा, वो तो ये भी कह रहे थे। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, विपक्ष है, विपक्ष का सवाल पूछना धर्म है और निष्पक्ष राजनीति में सवाल पूछना चाहिए। और जब आप सवाल नहीं पूछेंगे तो लोग जो पक्ष के हैं सतर्क नहीं रहेंगे। तो आपने कहा चंदा, चंदा किसी ने नहीं मांगा और किसी ने चंदा नहीं दिया। हमने स्वेच्छा से और हमने स्वेच्छा से राम भक्तों को जगाया कि जो 600 वर्षों से मामला लटका हुआ था, 70 वर्षों से भगवान श्री राम को लोगों ने टेंट में रखा, राजनीतिक पचड़े में लटका के रखा और पूछते थे भगवान राम से कि क्या तुम दशरथ के ही बेटे हो, क्या तुम्हारी जन्मभूमि अयोध्या ही है, क्या तुम वहीं पैदा लिए, इसका साक्ष्य दो, एविडेंस दो, प्रमाण दो। तो हम वेद, उपनिषद और शास्त्र देते थे, लेकिन विपक्ष क्या कहता था, नहीं इसको नहीं मानते, आस्था से देश नहीं चलता, संविधान से देश चलता है। तो संवैधानिक तरीके से खुदाई हुई, रडार सर्वे हुआ, सर्वेक्षण हुआ, वहाँ जो खंडित विखंडित मूर्ति मिली, देव कृत जो तमाम वहाँ पर जो हवन कुंड, कुएं, ये सब मिले, उस आधार पे आदेश आया। लेकिन आपका जो वो है कि चंदा, चंदा का मैं खारिज करता हूं, समर्पण निधि, समर्पण निधि का दुरुपयोग कहीं किसी प्रकार नहीं हो रहा, उसका प्रत्यक्ष प्रमाण देंगे। इसके नाते लोगों ने सवाल उठाया कि वो जमीन जो मालियत छह करोड़ की, वो जमीन दो करोड़ में ट्रस्ट ने, वो अगले व्यक्ति ने खरीदा, अगले व्यक्ति से ट्रस्ट ने आ, उस जमीन को खरीदा अठारह करोड़ पाँच लाख, जी अठारह करोड़ पाँच लाख में।
अठारह दशमलव पाँच।
लेकिन आपको मैं बताना चाहूँगा, सुनकर हैरानी होगा कि जब राम जन्मभूमि का आदेश नहीं आया था तब तक अयोध्या में कोई ध्यान नहीं देता था किसी भी प्रकार का, न किसी का आना न जाना, किसी भी प्रकार का कोई आर्थिक सहायता नहीं। लेकिन जब से उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री योगी जी बने तब से लगातार अयोध्या में विकास की गंगा, लगातार योजना, लगातार रचना, श्री राम एयरपोर्ट से दशरथ मेडिकल कॉलेज, आ, क्या नाम है आपका जो है आ, नया सिटी, राम की पैरी, आपका फोर लाइन की व्यवस्था, आ, आ, क्या कहते हैं दुनिया के सबसे ऊंची प्रतिमा लगाने के लिए जमीन अधिग्रहण, ऐसी योजना रचना जब बनाना शुरू किए तो यहाँ पर लोग जो बाहरी दिल्ली, बम्बई, पंजाब जो आर्थिक जगत के लोग थे वो अयोध्या को ओर रुख किए।
आकर्षित होने लगे।
हाँ रुक किए। उसी बीच में ram janambhoomi मंदिर का आदेश आ जाता है, आदेश आ जाता है। मैं आपको घटना बता दूं कि एक भक्त थे उपाध्याय जी, उन्होंने कहा महाराज जी 24 बीघा जमीन है और ये 24 बीघा जमीन हम बेचना चाहते हैं क्योंकि हमने ग्रेटर नोएडा में अपना परिवार को शिफ्ट कर लिया, मैं जाना चाहता हूँ। तो मैंने कहा क्या लगेगा? उन्होंने कहा महाराज जी 10 लाख में हम 24 बीघा जमीन बेच देंगे।
अच्छा।
तो हमने कहा अभी भैया पैसे की व्यवस्था नहीं है, कुछ कहो तो दे दें। तो उन्होंने कहा किसी से मुझको 2 लाख रुपया दिला दीजिए, मैं रजिस्ट्री करूंगा तो 8 लाख रुपया और ले लूँगा।
अच्छा।
हमने, मेरे मन में जो भाव आया मैं आपको बता रहा हूँ। मैंने कहा ram janambhoomi मंदिर का आदेश आने वाला है, आदेश आने के बाद ये ज़मीन का भाव बढ़ जाएगा क्योंकि लोगों का रुझान अयोध्या की तरफ हो रहा है, आप अभी ज़मीन मत बेचो, आप रही पैसा की बात तो हम किसी से व्यवस्था करा दे रहे हैं। उनको मैंने 2 लाख रुपये व्यवस्था करा दिया, वो व्यक्ति शांत हो गया। डेढ़ दो महीने बाद उनको पैसा वापस कर दिया। उसके बाद अभी डेढ़ महीना पहले पता चला, वो व्यक्ति ने बताया कि वही जो मुझको 10 लाख रुपए में ज़मीन दे रहे थे वो ज़मीन वो व्यक्ति बेचा चौवन करोड़ रुपए में। 10 लाख की ज़मीन चौवन करोड़ रुपए में बेचा। उस आधार पर मैं कह सकता हूं कि जो 1 लाख रुपए बिस्सा था, जो बीस हजार रुपया बिस्सा जमीन थी, वो सीधे 6 लाख रुपया हो गया। जो 1 लाख रुपया बिस्सा जमीन है वो सीधे 50 लाख रुपया बिस्सा जमीन हो गई। इस आधार पर ट्रस्ट और कम रेट में ही लिया है और, और भी रेट उसका लग सकता था।
ठीक है राजू जी, एक यहाँ पे बात जो बार बार कही जा रही है ट्रस्ट के लिए कि पाँच मतलब दस मिनट में हर प्रति सेकंड के अगर हिसाब से देखा जाए तो पाँच पाँच लाख रुपए के इजाफा हो रहा है, ज़मीन के भाव इतने महंगे हो रहे हैं, भैया इतनी कैसे महंगाई मतलब हो गई, ये भी बोल रहे हैं।
जी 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 नहीं, विपक्ष देखिए जिसको जानकारी नहीं है वो सवाल उठा रहा है, सही सवाल उठा रहा है।
हाँ। हाँ।
लेकिन आप अयोध्या वासी से पता करिए, आप एक दुकानदार से पूछिएगा कि यह दुकान मुझको खरीदनी है और तुम कितने में दोगे।
हाँ। हाँ। हाँ।
अभी से 2 साल पहले यही पास की दुकान बिका 3.5 लाख में और आज के डेट में वो दुकान आपको देंगे 50 लाख रुपए में।
अच्छा, बताइए कितना महंगा हो गया।
जी आप हमसे मत बात करिए, आप धीरे से नीचे उतरिए और दुकानदार से पूछिए कि ये दुकान तुम्हारी मुझको खरीदनी है, इसका क्या प्राइस क्या रेट।
हाँ।
एक दुकान छोड़ के दूसरे से तीसरे से बात करिएगा, कोई भी दुकान यहाँ पर आपको 50 लाख रुपया से कम मिल जाए तो मेरा नाम बदल दीजिएगा आप।
अच्छा।
ये क्यों इसके नाते नहीं, पर सेकंड बढ़ा इसके लिए, उसका कारण है जैसे उन्होंने 10 वर्ष पहले उस ज़मीन को एग्रीमेंट करा के रखा था, तो उस डेट में मैं तो आपको बताया है ना, अभी छः जब ram janambhoomi मंदिर आदेश के हम एक साल पहले की घटना बता रहे हैं ना, वही ज़मीन मुझको 10 लाख रुपए मिल रहा था, 24 बीघा, और वही ज़मीन 24 बीघा चौवन करोड़ में बिक रहा है।
हाँ। हाँ।
आप बताओगे कि राजू दास जी इतना तेजी, इतना तेज कैसे भाव हो गया?
हम्म।
इसके नाते हो गया कि मार्केट वैल्यू, क्योंकि ज़मीन आसपास है ही नहीं।
हम्म।
आप अयोध्या आपको ऊपर से दिख रहा है, देखिए जितना ये बना हुआ है, जितना आपको ये दिख रहा है बना हुआ स्ट्रक्चर, यही अयोध्या है। अब जब योगी जी बने हैं तब धीरे धीरे विकास कर रहे हैं। अभी 100 कुछ गांव बस्ती का लिया, अभी इसी सामने ये हो गया गोंडा, चौवन गांव गोंडा का लिया। इस तरफ आप चले जाइए, इस तरफ जो है नब्बे गांव इस तरफ बढ़ाया, तो ऐसे करके बढ़ाया जा रहा है।
अच्छा।
तो इसके नाते उसकी रेट है, वो रेट कोई गलत नहीं है, वो रेट सही है। अब जिसको जानकारी नहीं है तो स्वाभाविक कहेगा ही कि आ, मुश्किल से पाँच मिनट में इतना रेट कैसे हो गया।
अच्छा, एक
इसके नाते हो गया कि पूर्व में उन्होंने एग्रीमेंट करा के रखा था, पूर्व का जो रेट था उस रेट से उनका दाम लगाया था, लेकिन आज कोई बेच रहा है तो फिर कोई थोड़े दे देगा।
हाँ ठीक है। अभी ये समय पे भी बड़ा वो चल रहा है, बोल रहे हैं कि शाम के पाँच बजे रजिस्ट्री बंद हो जाती है, एक घंटा भी खींच लें तो छः बजे बंद हो जाएगी। ये सात बजे कौन सी रजिस्ट्री हो गई और अंगूठा लग गया सात बजे?
नहीं, क्योंकि रजिस्ट्री प्रक्रिया में बहुत समय लगता है, कोई मुश्किल से दस मिनट पाँच मिनट में नहीं हो जाता है।
हाँ। हाँ।
वो रजिस्ट्री प्रक्रिया में मुझको लगता है दो तीन घंटा लगा होगा, ये होगा थोड़ा विलम्ब हुआ तो सात बज गया होगा, क्योंकि इसके नाते कि ट्रस्ट को ये लगा कि ये ज़मीन हाथ से कहीं निकल ना जाए।
आम आदमी का भी हो जाएगा सात बजे? अगर हो जाएगा, आपकी जानकारी में होगा सात बजे?
होता है, होता है, हाँ हो सकता है। जी जी मैं बता रहा हूँ, इसी के नाते मैं बता रहा हूँ, इसके नाते बता रहा हूँ, बता रहा हूँ।
हाँ हाँ।
अभी आ, यही मैं क्या बताऊँ, ये सामने जो मंदिर दिख रहा है, इस मंदिर के पास में सुरसर मंदिर है।
अच्छा, वो वाला मंदिर जो आप बता रहे हैं।
ये ये सामने जो लास्ट में दिख रहा है ना, लास्ट के बगल में सुरसर मंदिर है।
अच्छा। हाँ।
सुरसर मंदिर में एक महात्मा को ज़मीन दिलानी थी।
हाँ।
मंगलवार दिन था, हमारे पास समय नहीं था। उनको जो है तीन बजे से कागज़ उनकी तैयार होना शुरू हुआ। नेट का सर्वर की कुछ दिक्कत थी, उनका सवा सात नहीं, उनका साढ़े सात बजे जाके कंप्लीट हुआ लास्ट। जब वो सामने कैमरा के सामने खड़े होते हैं, अंगूठा लगाते हैं जिस समय में, वो साढ़े सात बज गया, पूरी काम कंप्लीट हो चुका था, पैसा आ, पैसा भी जमा हो चुका है, सब कुछ हो चुका है तब तो इसके नाते कार्य है और कोई बात नहीं, इसके नाते उस समय हो पाया।
हाँ। हाँ। चलिए वो भी स्टोरी हम दिखा देंगे।
कारण क्या है कि ये जो ये सामने वाला मंदिर दिख रहा है, इस मंदिर के इधर राम जन्मभूमि का परिसर है।
हाँ। अच्छा, दिखाइए, यहाँ से आके दिखाइए।
तो इस, इस ये सामने वाला जो मंदिर दिख रहा है ये वेद मंदिर है, ये सामने वेद मंदिर दिख रहा है, इसके बगल में राम जन्मभूमि परिसर है।
हाँ।
राम जन्मभूमि परिसर होने के नाते ट्रस्ट ने एक योजना बनाया है कि आ, आ, मंदिर ट्रस्ट के आसपास चाहे वो गृहस्थ का घर हो, चाहे साधु का मठ मंदिर हो, उस मंदिर को बगल के जगह में शिफ्ट करना, वहाँ से हटा के।
हाँ। हाँ।
ये ये कनक भवन है, कनक भवन से जैसे आप जो है ये पीछे जाएंगे तो चौगुर्जी मंदिर है।
हाँ। हाँ।
चौगुर्जी मंदिर के पास में ट्रस्ट ने अभी बीस बिस्सा जमीन लिया है।
हाँ।
वहाँ पर बीस बिस्सा ज़मीन लिया है और बीस बिस्सा में तीन मंदिर वहाँ पे उन्होंने खाली कराई है। वो तीनों मंदिर को पाँच पाँच बिस्सा देकर वो वहाँ शिफ्ट किया है।
हाँ।
इसी प्रकार ट्रस्ट को लगा कि यह रेलवे स्टेशन के पास में है।
हाँ।
अब मैं जो राम जन्मभूमि के पास के जो गृहस्थ लोग हैं वो कहेंगे मैं बाहर क्यों जाऊँ, मैं जगह नहीं दूंगा।
हाँ।
उनको कहेंगे ना कि आपको एक नंबर में जगह दे रहा हूँ, वहाँ आपको शिफ्ट कर दे रहा हूँ।
हाँ।
इसके नाते उनकी योजना थी। तो सोचे कि भाई यहाँ क्योंकि सरकार भी ज़मीन पे ध्यान है और यहाँ पर भू माफियाओं का तो इतना ध्यान है जिसका जवाब नहीं। ये भू माफिया लोग जो ज़मीन का काम करते हैं, जिन्होंने आरोप लगाया है, सपा के जो नेता ने आरोप लगाया है, स्वतः यह ज़मीन का काम करता है और बड़े स्तर पे ज़मीन काम करता है।
हाँ।
और जो अयोध्या के मेयर साहब हैं, इनके साथ ही ज़मीन का काम करते थे पहले, और पूर्व में जब पवन पांडे जी यहाँ चुनाव लड़ रहे थे तो यही मेयर उनको चुनाव लड़ा रहे थे, जिसने ज़मीन बेचा सुल्तान अंसारी सपा पार्टी का नेता है, यहाँ से वो पार्षद का चुनाव लड़ा है इसी इसी सत्र में अभी जो नगर निगम हुआ है।
हाँ।
तो सब तो एक ही है, ये शुद्ध रूप से राजनीति करने के लिए और कुछ नहीं है।
प्रत्यक्ष है, मतलब सामने दिख
राम के नाम पर राजनीति सबकी बंद हो चुकी थी। मोदी जी, योगी जी और उच्चतम न्यायालय को साधुवाद दूंगा। उच्चतम न्यायालय ने राम पे राजनीति करना लोगों को बंद करा दिया था। इनको लग रहा था कि हमारा जो है हिंदू मुस्लिम फिर शुरू करें, क्योंकि चुनाव आ रहा है, हमारी ज़मीन खिसक रही है।
हाँ।
एक व्यक्ति को यहाँ उत्तर उत्तर प्रदेश में ज़मीन तलाशना था, क्योंकि दिल्ली में सेवा नहीं कर पा रहे तो उत्तर प्रदेश आना चाह रहे हैं, उत्तर प्रदेश की भोली भाली जनता को ठगना चाह रहे हैं।
हम्म।
इसके नाते इस प्रकार का प्रोपोगंडा किया और कुछ भी नहीं।
ठीक है, तो मतलब आखिरी सवाल सिर्फ यहीं से ख़त्म कर दूंगी। हालांकि आपने यहीं से खड़े खड़े मुझे कनक भवन भी दिखा दिया, उधर आपने मुझे मंदिर सुरसा मंदिर भी बता सुरसा मंदिर भी बता दिया, पीछे सारा मुझे आपने अयोध्या यहीं से खड़े खड़े आपने दिखा दिया। आखिरी सवाल पूछूंगी कि विपक्ष इस मुद्दे को उछाल करके कितने दिनों तक अपनी राजनीति उत्तर प्रदेश में, खास करके अयोध्या में राम जन्मभूमि के माध्यम से चमका सकता है?
नहीं देखिए, ऐसा है कि जनता जागरूक हो चुकी है, हर व्यक्ति सतर्क हो चुका है।
हम्म। हम्म।
पहले के ज़माना गया कि हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम करके हम राजनीति कर सकते हैं, अब नहीं चलने वाली है।
हम्म।
जनता जागरूक हो चुकी है, जनता समझ गई, हर व्यक्ति समझ गया कि अयोध्या का क्या स्थिति है, क्या परिस्थिति है, किस हिसाब से इतने ज़मीन की रेट हुआ, और वही लोग विरोध कर रहे हैं जिन्होंने राम के अस्तित्व को नकारा।
हम्म। ठीक।
इसके नाते अब कोई राजनीति नहीं चलने वाली, सबकी दुकान बंद हो चुकी है, चाहे वो भाजपा हो, कांग्रेस हो, बसपा हो, सपा हो, सबकी राजनीति बंद है। किसी की राम पे राजनीति नहीं चलने वाला है। हिंदू जनमानस जग चुका है, हिंदू जनमानस भव्य दिव्य राम जन्मभूमि देखना चाह रही है। विपक्ष का यही कारण था कि किसी भी प्रकार से ट्रस्ट के लोगों को किनारे करके डिले करा दें कि जो मंदिर ये कह रहे हैं कि अभी दो साल, इसीलिए कह रहे हैं ना, अरे पूरे ट्रस्ट थोड़े भ्रष्ट हो सकता है, राजू दास भ्रष्ट हो सकते हैं, चंपत राय भ्रष्ट हो सकते हैं, मिश्रा जी भ्रष्ट हो सकते हैं, ऋषिकेश जी भ्रष्ट हो सकते हैं, ट्रस्ट थोड़े भ्रष्ट हो जाएगा।
हाँ। हाँ। इस्तीफा की भी मांग कर रहे हैं। हाँ। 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 हाँ।
पूरा गांव भ्रष्ट थोड़े ना, गांव में एक दो लोग हो सकता है, पूरा गांव
हाँ, चंपत राय जी पे बड़ा सवाल उठ रहा है कि पैसा लेके वो चंपत हो गए और खास करके वही भ्रष्टाचार कर रहे हैं यहाँ।
नहीं। आ, अगर किसी को आ, आपत्ति है तो आरटीआई डाल के जो है उनका संपत्ति के बारे में ब्यौरा ले ले, वो जांच भी करा ले, कोई दिक्कत नहीं।
हम्म, और जांच भी करा ले तो कोई दिक्कत है नहीं, ट्रस्ट पे जांच करा ले इस बात मुद्दे पे।
शुद्ध शुद्ध रूप से चंपत राय जी शुद्ध साधु हैं, कुछ भी नहीं उनके पास है, भिखमंगा है।
हाँ।
वो तो ट्रस्ट के लिए काम कर रहे हैं, हिंदू जनमानस के लिए काम कर रहे हैं, ट्रस्ट में उनको रखा गया इसके नाते काम कर रहे हैं। कल को उनको ट्रस्ट से किसी ने हटा दिया, ट्रस्ट के लोगों ने, तो थोड़े नहीं जो है वो काम करेंगे। ट्रस्ट जो रख, ट्रस्ट में जो रहेगा वही काम करेगा।
हाँ।
अनिल मिश्रा जी को अगर जो है ट्रस्ट से ट्रस्ट की बैठक में उनको निकाल दिया तो थोड़े फिर यहाँ आके वो काम करेंगे। ट्रस्ट में जो रहेगा वही काम करेगा। तो ट्रस्ट पे सवाल करना, खड़े करना, ये शुद्ध रूप से राजनीतिकरण है और कुछ भी नहीं है। व्यक्ति पे आप सवाल खड़े कर सकते हो। ये hanuman garhi मंदिर है, hanuman garhi में साढ़े छः सौ साधु रहते हैं। अब पूरे hanuman garhi पे आप सवाल नहीं खड़े कर सकते हो, राजू दास के ऊपर कर सकते हो। राजू दास गंदे हैं, राजू दास खराब हैं, राजू दास ऐसे हैं, राजू दास ये काम करते हैं।
राजू दास भाजपा के लिए बोलते हैं, ये भी बोलते हैं सर।
नहीं, मैं भाजपा के लिए एक शब्द नहीं बोला है।
हाँ।
जो फैक्ट है मैंने यही कहा, वही लोग विरोध कर रहे हैं जिन्होंने गोली चलवाई।
हाँ।
पक्का पता है ना, पक्का है ना किसने गोली चलवाई, हर व्यक्ति को पता है।
हाँ।
अब आज उठा रहा है वही व्यक्ति विरोध कर रहा है जिसने राम को अस्तित्व को नकारा, सत्तर वर्षों तक तो भगवान को टेंट में रखा, सत्तर साल तक, एक दो दिन नहीं।
हाँ। हाँ।
हम लोग भी साधारण आदमी हैं तो देखिए कुर्ता दो तीन दिन में बदल लेंगे।
हाँ।
भगवान राम को साल में एक बार वस्त्र बदले जाते थे। एक घटना बता दें आपको रोना आ जाएगा। उन्नीस सौ उनचास में hanuman garhi के संत थे बाबा अभिराम दास जी, उन्होंने वहां पे मूर्ति पधराया।
हाँ।
उन्नीस सौ उनचास में मूर्ति वहां पर पधराया और उसके बाद वहाँ का जो मुतलबी था उसने मुकदमा लिखाया कि hanuman garhi के नागा साधु और सिख संप्रदाय के कुछ लोग मिलकर मस्जिद को डापाक कर दिया, यहाँ बुत रख दिया, ऐसा करके मुकदमा ram janambhoomi में लिखा गया। तो उसमें एक मुकदमा लड़ रहे थे धर्मदास जी महाराज। मैं धर्मदास जी से निवेदन किया कि महाराज जी मैं भी वहाँ जाना चाहता हूँ जहाँ ये पंद्रह दिन में एक हिंदू जज और एक मुस्लिम ऑब्जर्वर उच्चतम न्यायालय के देखरेख में, उच्च न्यायालय के देखरेख में इलाहाबाद खंडपीठ से दो जज आते थे, पंद्रह दिन में मुआयना करते थे कि क्या है, क्या स्थिति, क्या परिस्थिति। तो मैंने निवेदन किया, मेरा भी पास बना वो, उसमें जो वो पक्षकार थे हमारे hanuman garhi से धर्मदास जी, उनके तहत मैं जब अंदर गया देखने के लिए तो आपको सुनकर हैरानी होगी कि जो मुस्लिम जज थे उन्होंने जूता नहीं खोला।
हम्म।
वैसे भी हिंदू जनमानस को वहाँ कोई जूता खोल के नहीं जाता था, सब जूता पहने ही दर्शन करते थे, ये दुर्भाग्य था।
हम्म। हम्म। हम्म।
हैं तो वो जूता पहने मंदिर तक गए हैं, मैं प्रत्यक्ष बता रहा हूँ। उसके बाद वहाँ देखा कि हम लोग के यहाँ देखिए, ये देखिए तुलसी का पौधा है, ये प्रत्यक्ष है, ये तुलसी का पौधा है। बिना तुलसी की पूजन का कोई काम हो ही नहीं सकता है।
बिल्कुल।
भगवान को भोग लगाना है तो तुलसी दल पड़ेगा तब भोग माना जाता है। ram janambhoomi वो व्यवस्था नहीं था।
अच्छा।
ram janambhoomi में आप कुछ नहीं लेके जा सकते हैं, जो भोग बना है वैसे रख दीजिए, बस हो गया।
तो पुजारी ने क्या किया कि वहाँ पर एक जो है गमले में तुलसी रख दिया। भगवान की पूजा करने के बाद वहाँ भी जल चढ़ा देता था, दीपक जला देता था। मैं प्रत्यक्ष उसका प्रमाण हूँ, वो जज उठाकर और तुलसी का पौधा फेंक देता है।
मुस्लिम जज ने कि मुस्लिम ऑब्जर्वर ने?
हाँ, मुस्लिम जज जी, मुस्लिम ऑब्जर्वर ने वो उठाकर पौधा फेंक देता है। वो कहता है कहीं इसमें नहीं लिखा है कागज में कि यहाँ पर तुलसी का भी पौधा है, ऐसे करके फेंक देता है। दोबारा ठंडी का समय था, चटाई बिछी हुई थी, वहाँ पर मिट्टी टीला पे था ना, तो मिट्टी थी तो चटाई बिछा हुआ था। उसने कहा है चटाई अभद्र भाषा में, बदतमीज कहीं का, तुमने चटाई कैसे रख दी यहाँ पर, मुकदमा तुम्हारे खिलाफ लिखवा दूंगा। ये भाषा था, ये लैंग्वेज थी। इस प्रकार से भगवान श्री राम को प्रताड़ना प्रताड़ित किया जाता था, वो स्थिति थी। उस स्थिति को मैं साधुवाद दूंगा उच्चतम न्यायालय को, मैं धन्यवाद दूंगा माननीय प्रधानमंत्री जी को, मैं साधुवाद दूंगा उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री को योगी जी महाराज को, जिन्होंने कहा कि लाइन आर्डर का पालन होगा, जो फैसला आएगा, चाहे ram janambhoomi का पक्ष में आएगा चाहे ram janambhoomi के विपक्ष में आएगा, उसको फॉलो कराना मेरा काम है। तो मैं ये बात कह दूँ तो मैं भाजपा ही हो गया क्या? मैं भाजपा ही हो गया? अब ये बोल दूं तो लोग कहते भाजपा ही वाली बात भाषा अपना रहा है, भाजपा ही वाली बात करता है। ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं एक हिंदू जनमानस का प्रतिनिधित्व करता हूं। अयोध्या hanuman garhi जो हनुमान जी राजा के रूप में यहाँ विराजते हैं, वहाँ का अदना सा छोटा सा संत हूँ और हिंदू जनमानस की आवाज़ को उठाता हूँ। अगर किसी को लगे ये भाजपाई है, किसी को लगे सपाई है, किसी को लगे कांग्रेसी है, तो उसके ऊपर है। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी, जिसका जो भाव है उसी हिसाब से मुझको मानेगा। जय श्री राम।
चलिए, ये थे राजू दास जी जिन्हों जिनको आपने सुना, जिन्होंने पूरी तरीके से हमें समझाया कि क्या है मामला, किस तरीके से विपक्ष इसे क्यों उठा रहा है, सरकार इसकी, इस सरकार का क्या तथ्य है।